जी जी
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन exercise 2.2 से है, क्लास नाइन्थ की मैथ की बुक से लिया गया है। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है। video को ध्यान से देखिएगा अंत तक। तो क्वेश्चन नंबर फोर है exercise 2.2 का, find the zero of the polynomial in each of the following cases. ये आपको सात क्वेश्चन दिए गए हैं, हर एक क्वेश्चन में आपको जीरो फाइंड करना है, ठीक है। अभी मैं बताऊंगा जीरो क्या होता है। पहला क्वेश्चन है आपके पास p x is equal to x plus five, दूसरा होता है p x is equal to x minus five, तीसरा होता है p x is equal to two x plus five, चौथा है p x is equal to three x minus two, पांचवा है p x is equal to three x, छठा है p x is equal to a x, जहां पर ए की वैल्यू जीरो नहीं होगी, a is not equal to zero. सातवां है c x plus d, where c is not equal to zero, c और डी क्या होंगे, रियल नंबर होंगे। ये तो हमारे पास क्वेश्चन है, अब इसको हम कैसे करेंगे, ठीक है, सोल्यूशन। अब मैं आपको पहले बताता हूं, ठीक है। सबसे पहले पहले क्वेश्चन का हम सोल्यूशन यहाँ पे करेंगे। पहला क्वेश्चन क्या है, p x is equal to x plus five. आपने पिछले कुछ क्वेश्चन किए हैं जिसमें आपको कोई वैल्यू दी जाती थी और यहाँ पर x के प्लेस पे रखना होता था और वो जीरो हो जाता था, ठीक है। तो हम कहते थे कि वो जीरोज है, लेकिन इस बार आपको ये बताना है कि उसका जीरोज क्या है। आप यहाँ पर देखिए, बोला है find the zero. Find the zero word में एक शब्द ये छुपा हुआ है कि उन्होंने साफ साफ बोला है कि जीरोज इसका है। क्या चीज, जीरो जिसका है। तो अगर जीरो जिसका होगा तो पी एक्स किसके इक्वल होगा, जीरो के इक्वल होगा। तो जहां पे पी एक्स होगा उधर साइड में आप रखोगे क्या, जीरो, और फिर सॉल्व करोगे। तो इतना समझ में आ गया। अगर किसी भी नंबर का जीरोज है तो पी एक्स यानी कि वो polynomial जीरो के इक्वल होगा, ठीक है। अगर किसी भी नंबर का जीरो है तो वो polynomial p x zero के इक्वल होगा। तो चलो फिर सोल्यूशन करते हैं। अभी जैसे मैंने कहा अगर जीरो है तो पी एक्स जीरो होगा, तो इधर साइड में पी एक्स है, इसको आप जीरो कर दीजिए, ठीक है, वो एक्सप्रेशन ही जीरो के इक्वल हो जाएगी। तो zero equal to x plus five. अब देखिए एक्स की वैल्यू अगर आपको फाइंड करनी है तो फाइव को दूसरी तरफ भेजना पड़ेगा, तो इधर वो प्लस साइन के साथ है, दूसरी तरफ जाके किस साइन के साथ हो जाएगा, माइनस साइन के साथ हो जाएगा, यानी कि आएगा x is equal to minus five, यही इसका जीरो होगा, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन में जो जीरोज होगा वो कितना होगा, माइनस फाइव होगा, ठीक है। तो यहां पे लिखेंगे so the zero of Zeros of p x is equal to x plus five is minus five, answer, ठीक है। The so the zeros of the p x x plus five is equal to minus five, यानी कि इस क्वेश्चन में पहले क्वेश्चन का जो जीरोज होगा वो कितना होगा, माइनस फाइव होगा। आप इसको राइट डाउन कर लीजिए, और मैं बार बार ये वाली लाइन नहीं लिखूंगा, बस मैं इतना लिखूंगा कि इसको जीरोज कितना है, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन करते हैं यहाँ पे, सेकंड वाला। सेकंड में बोला है कि p x is equal to x minus five. अब देखो पी एक्स क्या होगा, जीरो होगा। आप अपने अपने तरफ से तुरंत ही पी एक्स को जीरो लिख दीजिए, यानी कि ये जीरो हो गया, zero is equal to x minus five. ये minus five right hand side में है, लेफ्ट हैंड साइड में आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस फाइव हो जाएगा, यानी x इज इक्वल टू कितना, फाइव। तो यहाँ पर जीरोज कितना हुआ, फाइव, है ना, जीरोज कितना हुआ, फाइव, आंसर, ठीक है। अब हम दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं आगे, इसको मैं हटा देता हूं। सेकंड क्वेश्चन हो गया हमारे पास। अब हम थर्ड क्वेश्चन की बात करते हैं। थर्ड क्वेश्चन हमारे पास है p x is equal to two x plus five. क्या चीज, टू एक्स प्लस फाइव। फिर से जो पी एक्स है वो जीरो हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टू एक्स प्लस फाइव। अब देखो सबसे पहले क्या होता है, बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पर गलती करते हैं। देखो सबसे पहले आप इस टर्म को भेजो तो ये प्लस फाइव है, इधर आके माइनस फाइव हो जाएगा, यानी कि minus five is equal to two x. फिर ये जो एक्स है टू के साथ वो इंटू साइन के साथ है, किस साइन के साथ है, इंटू मल्टीप्लाई साइन के साथ है, तो उधर जाएगा तो कैसे हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा, यानी कि x is equal to minus five upon two, ये इसका जीरोज होगा, minus five upon two, answer. तो ये तीन क्वेश्चन आप राइट डाउन कर लीजिए, फिर हम बाकी क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, या फिर आप वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए फिर इसको राइट डाउन कर लेते हैं, ओ सॉरी मतलब आगे बढ़ते हैं। हम्म, अब हमारा थर्ड क्वेश्चन हो गया। अब हम फोर्थ क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए इतना आप चलने के बाद अब थोड़ा आप स्पीड से चल सकते हो, जैसे कि p x is equal to three x minus two, p x क्या हो जाएगा zero, three x minus two, minus two इधर आएगा तो प्लस टू हो जाएगा, three x is equal to plus two, तो x इज इक्वल टू कितना हो जाएगा टू बाई थ्री, ये इसका क्या हो जाएगा जीरोज। अब हम यहाँ पर बात करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन की।
P x is equal to three x, ठीक है। अभी देखो पी एक्स क्या हो जाएगा, zero, zero is equal to three x, तो x is equal to कितना हो जाएगा, जीरो बाई थ्री, और something zero divide by something is equal to zero, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो। अगर हम जीरो में किसी नंबर से डिवाइड करेंगे तो आंसर में क्या मिलेगा, जीरो। तो यहाँ पर ये इसका जीरोज हो जाएगा। जीरोज को दूसरे वर्ड में रूट कहते हैं, ठीक है, ये इसका रूट हो जाएगा। अभी फिफ्थ फिफ्थ हो गया हमारे पास, अब सिक्स्थ आएगा, कौन सा आएगा, सिक्स्थ आएगा। तो सिक्स्थ है p x is equal to a x. अब बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं सर यहाँ पर a x is not equal to zero क्यों लिखा होता है। देखो अगर आप इस ए एक्स में ए की वैल्यू जीरो रख दोगे तो यह पूरा टर्म जीरो हो जाएगा, तब तो ये polynomial हुआ ही नहीं। इसलिए जो x के साथ कोफिशिएंट है वो कभी जीरो नहीं हो सकता है, ठीक है, लेकिन उसका कोई मतलब नहीं है क्वेश्चन में, ठीक है। तो अभी क्या हो गया, p x is equal to a x, p x को आप जीरो कर दीजिए तो ए एक्स हो जाएगा। इसके बाद में x की वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो बाई ए, और जीरो में आप किसी भी नंबर से या किसी भी वेरिएबल से किसी भी वैल्यू से डिवाइड करेंगे तो वो जीरो हो जाएगा। तो यानी कि zero divide by a is equal to zero, इसका भी जीरो कितना आ गया, जीरो। अब हम बात करते हैं सेवंथ की। अब देखो सेवंथ में लिखा हुआ है p x is equal to c x plus d, जहां पर c जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए। क्या चीज, c जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए। तो ये अगर c जीरो के इक्वल हो जाएगा तो ये polynomial इस फॉर्म में नहीं रह जाएगा, इसलिए c कभी भी जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए। हालांकि इसका कोई बहुत ज़्यादा इस क्वेश्चन में मतलब नहीं है, इसके कहने का मतलब यही है कि अगर आप c यहाँ पे जीरो हो जाएगा तो ये polynomial ही नहीं रह जाएगी, ठीक है, बाकी कैलकुलेशन में इसका मतलब नहीं है। अभी c and d are real numbers, तो देखो रियल नंबर वो होते हैं जिसमें natural number, whole number, integer number, rational number, irrational number सारे आते हैं। तो यहाँ पर कोई भी वैल्यू हो सकती है, रियल का मतलब यहाँ पर नेचुरल, होल, कोई भी वैल्यू हो सकती है, ठीक है। तो अभी p x is equal to कितना हो जाएगा, zero, c x plus d. अभी देखो सबसे पहले d आएगा ना, सबसे पहले d इधर जाएगा तो c x is equal to कितना हो जाएगा, माइनस डी, प्लस है उधर जाके क्या होगा, माइनस डी होगा। फिर x is equal to क्या हो जाएगा, माइनस डी बाई, देखो c जो है एक कोफिशिएंट है x के इंटू में है, तो इधर जाएगा डिवीजन में हो जाएगा, है ना, किस में हो जाएगा, डिवीजन में। तो यहाँ पर इस सेवेंथ नंबर क्वेश्चन में जो जीरोज होगा वो होगा माइनस डी बाई सी, ठीक है, क्या होगा, माइनस डी बाई सी। तो ये हमारा आंसर होगा इन सात क्वेश्चंस का। आप या तो video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए या तो आप इसको राइट डाउन कर लीजिए, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि इस video में आप लोगों को समझा पाया होगा। अगर video आप लोगों को अच्छा लगा है तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी साथ शेयर करें। कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि video आप लोगों को कैसा लगा। हाँ, अगर आपको कोई क्वेरी है या कोई प्रॉब्लम है तो भी आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर video यूट्यूब चैनल के अबाउट में जाकर के ईमेल पर मुझे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।